जय हिंद दोस्तों, SSC MTS भर्ती 2024 सिक्स रीजन का दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। और अभी दोस्तों दो रीजन का और एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड यहाँ पे आया है। देखिए दोस्तों, एसएससी की तरफ से SSC MTS के लिए जितने भी रीजन है सभी का एडमिट कार्ड यहाँ पे देखेंगे दोस्तों। यहाँ पे नाइन जो है टोटल आपका रीजन है और नाइन रीजन में से दोस्तों टोटल सिक्स रीजन का जो है एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड आपका जारी कर दिया गया है। देखिए दोस्तों, आज भी आपका एक रीजन का एडमिट कार्ड यहाँ पे जारी किया गया है अभी वेस्टर्न रीजन का। डब्ल्यू आर रीजन के अंतर्गत जो भी कैंडिडेट आते हैं उनका जो है एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड अभी दोस्तों यहाँ पे रिलीज किया गया है। इसके अलावा दोस्तों नॉर्थ ईस्ट रीजन का भी आपका जारी किया गया है। देखिए दोस्तों, अभी यहाँ पे कौन कौन से रीजन का आया है और कौन कौन से रीजन का नहीं आया है, इसके बारे में आपको सबसे पहले बता देते हैं। देखिए दोस्तों, ईस्टर्न रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड आ चुका है। कर्नाटका केरला रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड आ गया है। इसके अलावा दोस्तों साउथर्न रीजन का भी जारी कर दिया गया है, नॉर्थ ईस्ट रीजन का भी जारी कर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों वेस्टर्न रीजन का भी अभी आपका जारी हुआ है, आज आपका ये जारी हुआ है। इसके अलावा देखिए दोस्तों, अभी बाकी कौन कौन से रीजन है, यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट जो रीजन है इसका भी आ चुका है। देखिए दोस्तों, अभी आपका MPR रीजन हो गया, इसके अलावा सेंट्रल रीजन हो गया और एक नॉर्थर्न रीजन हो गया। ये तीन रीजन का दोस्तों अभी जारी नहीं किया गया है। सेंट्रल रीजन, ये मध्य प्रदेश का जो रीजन आता है MPR रीजन और एक नॉर्थर्न रीजन, इस तीन रीजन का भी नहीं आया है। बाकी सभी रीजन का आ चुका है, यानी कि नाइन रीजन में से सिक्स रीजन का एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं। देखिए दोस्तों, एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड आप कैसे चेक करेंगे। चेक करने के लिए मोबाइल में आप सभी गूगल ओपन कीजिए और टाइप कीजिए ऑनलाइन सरकारी जॉब डॉट कॉम, इस वेबसाइट को आप टाइप कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप जैसे ही सर्च करेंगे कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आएगा। यहाँ पे एडमिट कार्ड के सेक्शन में SSC MTS application status 2024 इस पर क्लिक कीजिए। इसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको स्टेट का नेम देखने को मिल जाएगा, रीजन देखने को मिलेगा, एप्लीकेशन स्टेटस देखने को मिलेगा और एडमिट कार्ड। तो देखिए दोस्तों, फाइनल जो एडमिट कार्ड है वो तो एग्जाम के चार दिन पहले आपका जारी होता है, आप सभी को पता होगा। लेकिन अभी दोस्तों यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड जारी हुआ है। ई एडमिट कार्ड में आपका एग्जाम सिटी और एग्जाम डेट मेंशन रहता है और कौन से शिफ्ट में एग्जाम है वो आपका मेंशन रहता है। तो वो अभी आपका आया है। फाइनल एडमिट कार्ड एग्जाम के चार दिन पहले आपका जारी होगा, जिस दिन आपका एग्जाम होगा उसके चार दिन पहले। तो देखिए दोस्तों, अभी जो नॉर्थर्न रीजन है जिसमें दिल्ली, राजस्थान एंड उत्तराखंड आता है, इसका अभी जारी नहीं हुआ है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश और बिहार का भी जारी नहीं हुआ है। और इसके अलावा एक और रीजन है मध्य प्रदेश रीजन, जिसमें आपका मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ आता है, इसका अभी जारी नहीं हुआ है। ये तीन रीजन का भी जारी नहीं हुआ है। बाकी सभी रीजन का, जैसे कि ये सभी स्टेट से हैं, तो आपका आ चुका है। आप यहाँ पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, अभी वेस्टर्न रीजन का आया है जिसमें महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, दमन दीव, दादरा नगर हवेली, ये सभी आते हैं। तो इसका भी अभी आपका जस्ट जारी हुआ है, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। साउथर्न रीजन का आ गया है, नॉर्थ वेस्ट रीजन का भी आपका जारी हो चुका है, कर्नाटका केरला रीजन का भी आउट हो चुका है। इसके अलावा नॉर्थ ईस्ट रीजन का भी दोस्तों आउट हो चुका है, जिसमें अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा ये सभी आते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो भी कैंडिडेट मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ से हैं या इसके अलावा दोस्तों जो कैंडिडेट आपका यूपी एंड बिहार से हैं, दिल्ली, राजस्थान एंड उत्तराखंड से, तो इन लोगों का नहीं आया है। अब आपका सवाल होगा कि ये बाकी जो रीजन है इसका कब आएगा, तो बाकी रीजन का दोस्तों आज मान के चलिएगा कि आज शाम तक आ सकता है, आज शाम तक नहीं तो कल दोस्तों आपका डेफिनेटली जो है आ जाएगा। देखिए दोस्तों, अगर आज शाम तक आ जाता है तो सही है, जब भी आएगा तो अपडेट हम आपको कर देंगे चैनल पर, नहीं तो कल डेफिनेटली दोस्तों बाकी जितने भी रीजन है सभी का एप्लीकेशन स्टेटस और ई एडमिट कार्ड आ जाएगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश, बिहार ये सभी काफ़ी बड़ा रीजन है, यहाँ से काफ़ी स्टूडेंट फॉर्म फिल होते हैं। तो हमेशा ये रीजन का जो है दोस्तों आपका नॉर्थर्न रीजन हो गया, सेंट्रल रीजन, इसका देखे होंगे तो एसएससी के हर भर्ती में सबसे लास्ट में जारी किया जाता है, क्योंकि यहाँ से कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो इसमें थोड़ा समय लगता है। बाकी सभी रीजन का आ गया है, तो इन सभी रीजन का भी दोस्तों कल तक उम्मीद है कि आ जाएगा, नहीं तो आज शाम को भी आ सकता है। और दोस्तों चेक करना चाहते हैं तो वेस्टर्न रीजन का भी जारी हुआ है, जिस भी रीजन का चेक करना चाहते हैं क्लिक here पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करके दोस्तों आप अपना डिटेल्स यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर जो है फिल करना है। इसके बाद दोस्तों डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे कैप्चा फिल करके पाँच तीन आठ यहाँ पे फिल करके सर्च now पर क्लिक करेंगे, आपका application status e admit card show कर देगा और कुछ इस प्रकार के दोस्तों शो करेगा। यहाँ पे आपको हम बता भी देते हैं, कुछ इस तरह से दोस्तों आपका शो करेगा, जिसमें आपका यहाँ पे देखेंगे डेट ऑफ एग्जाम मेंशन रहेगा, रिपोर्टिंग टाइम मेंशन रहेगा और सिटी ऑफ एग्जाम, तो कुछ इस तरह से आपका शो करेगा। यानी कि ये एक प्रकार के ई एडमिट कार्ड है जिसमें आपको एग्जाम सिटी, एग्जाम डेट और एग्जाम शिफ्ट जो है यहाँ पे बताया जाता है। फाइनल एडमिट कार्ड जिस दिन आपका एग्जाम होगा उसके चार दिन पहले आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके चेक कीजिए और व्हाट्सअप चैनल, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।